दोस्तों आज हम आपको देवी और भूमि हरिद्वार में हुए एक ऐसे अनोखे चमत्कार के बारे में बताने जा रहा हूं जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल दोस्तों बात कर रहे हैं उत्तराखंड हरिद्वार की, जहां अचानक से 16 साल की लड़की गंगा नदी से दौड़ती आती है। दोस्तों पुणे में आपको बहुत ही अजीब लगेगा, लेकिन यह सत्य घटना है। कहते हैं कि यदि एक बार महादेव की कृपा किसी पर हो जाए तो वह सागर को पार कर लेता है। ऐसा ही महादेव के परम भक्त के साथ हुआ। तो आइए जानते हैं एक सच्ची घटना के बारे में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और वीडियो के कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिख दीजिए। और दोस्तों ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों उत्तराखंड के हरिद्वार में एक नाग वाला साधु था। वह नागा साधु महादेव शिव की बहुत पूजा करता था और उनके बहुत बड़ा भक्त था। वह अपने सरल स्वभाव के कारण अत्यंत लोग भी वहाँ थे और साधु पूरे महादेव के मंदिर का जाप करते हुए। दोस्तों हरिद्वार के गांव में एक मीना नाम की लड़की थी और वह लड़की रोज साधु के लिए खाना लाती थी। उसके बाद भी अन्य साधुओं को खाना खिलाती थी। एक दिन देर से खाना लेकर आई तो बाबा ने कारण जानना चाहा। मीना बोली, आज नदी पार करने के लिए नागदेव से मिली, इसलिए मुझे देर हो गई। वह दिव्य साधु बोला, लोग तो भगवान के नाम से भरम सागर की पार कर जाते हैं और तुम तो नदी ही नहीं पार कर पाई। मीना पर बाबा की यह बात प्रभाव पड़ गया। पहले दिन सुबह सुबह बाबा के दरबार पर खाना लेकर आई। बाबा ने पूछा, मीना आज तुम इतनी जल्दी कैसे आ गई? बाबा अपने ही भक्तों से भगवान का नाम सुजारा सुझाया था, आज उन्हीं का नाम लेकर नदी पार कर गई थी। अब नागदेव का सहारा लेने की ज़रूरत जीवन भर नहीं पड़ेगी। उस साधु के भक्त का नाम उपदेश दिव्या था तथा परंतु उन्हें समय लड़के या फिर समय उनके इतने बड़े प्रभाव को कोई बाहर नहीं था। उन्हें लगा कि मीना उनसे बात बात में हंसी मजाक कर रही है, लेकिन जब बाबा प्रणाम लेने के लिए मीना को लेकर नदी के किनारे पहुंचे तो वह चमत्कार देखकर उनकी आंखें आश्चर्यजनक रह गई। मीना भगवान का नाम लेते लेते साहजक के नदी पार करने लगी। बाबा ने रीना को प्रणाम करते हुए कहा, बेटी आज से तुम तू ही मेरी गुरु है। मैंने तो जीवन भर भगवान का नाम लेने पर उपदेश भर दिया है, बल्कि तुमने तो भगवान को अपना करके दिखाया है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और अगर आप ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।